नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप Paytm यूज़ करते हैं तो इसके अंदर आप अनलिमिटेड स्क्रैच कार्ड जीत सकते हैं, जिसमें आपको cashback point मिलेगा, उसको आप redeem भी कर सकते हो अपने Paytm वॉलेट के अंदर। तो मुझे बहुत सारा cashback point मिला हुआ है और कैसे आपको cashback point जीतना है इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। और सबसे पहले यहाँ पर मैं अपना Paytm वॉलेट का बैलेंस दिखा देता हूँ। यहाँ पर तेरह सौ साठ रुपये अभी है और यहाँ पर मैं आपको रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर अभी आप देख लीजिए जो मेरी ट्रांजेक्शन हिस्ट्री है, लास्ट बीस लास्ट में मैं बीस रुपये का मैंने ट्रांजेक्शन कर रखा है। अभी यहाँ पर मेरा Paytm वॉलेट के अंदर और भी पैसा ऐड होने वाला है, पचास रुपये यहाँ पर मैं ऐड करने वाला हूँ, जो कि बिल्कुल फ्री में cashback point जो मुझे मिला है। कैसे आपको जीतना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ वो आप अप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा। चलिए यहाँ पर मैं इसको बैक करता हूँ। आपको सबसे पहले अपना Paytm को ओपन करना है, उसके बाद में आपको इस टाइप से स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको नीचे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कैशबैक ऑफर का, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर देखना बहुत सारे आपको स्क्रैच कार्ड मिले होंगे। ये स्क्रैच कार्ड तब मिलता है जब आप किसी को पेमेंट करते हैं, मोबाइल रिचार्ज करते हैं, कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं, तो आपको बहुत सारे स्क्रैच कार्ड यहाँ पर मिलते हैं। इसी के अंदर कोई किसी स्क्रैच कार्ड में आपको redeem पॉइंट मिलेगा, जो cashback point होता है। मुझे छः हज़ार छः सौ सेवेंटी नाइन नाइन यहाँ पर मुझे cashback point मिला हुआ है और मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। अभी यहाँ पर मैं पैसा लाइव ऐड करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये है, ग्यारह सौ पॉइंट है, तो यहाँ पर आपको दस रुपये मिलेगा। यहाँ पर साढ़े पाँच हज़ार पॉइंट पे पचास पचास हज़ार पचास रुपये है यहाँ पर, और यहाँ पर ग्यारह हज़ार पे तो हमारे पास साढ़े छः हज़ार लगभग है। तो चलिए यहाँ पर पचास रुपये वाले पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर ये redeem के लिए बोल रहा है, तो चलिए हम यहाँ पर redeem के ऊपर क्लिक कर, करके कंफर्म पे मैं क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पर जो मेरा cashback point वाउचर है वो redeem हो चुका है। चलिए मैं आपको यहाँ पर बे करके पासबुक में जाकर दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने पासबुक को ओपन कर लूँगा मैं यहाँ पर, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि चौदह सौ दस रुपये हो गया। पहले मेरा तेरह सौ साठ रुपये था, अभी चौदह सौ दस रुपये हो गया। और यहाँ पर money a to Paytm gift voucher पचास रुपये का यहाँ मेरा यानी प्लस हो गया पैसा। तो यहाँ पर जो भी आपका कैशबैक होगा, जो वहाँ पर जो भी मैंने आपको बताया, इसी टाइप से आपको redeem कर लेना है। जितना ज़्यादा इससे आप पेमेंट करोगे उस टाइप से आपको cashback point मिलता रहेगा। तो I hope इस video में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी।